पंद्रह हजार मुसलमानों ने वोट दे दिया तो तुष्टीकरण हो गया। उनको ये नहीं पता है कि एक लाख हिंदू ने वोट दिया है।
मैं अपने मुसलमान भाइयों से उनको बताना चाहता हूँ कि आप लोगों ने राजेश ठाकुर जो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनका बयान देखा। डुमरी चुनाव के बाद अति उत्साह में उन्होंने कहा कि पंद्रह हज़ार मुसलमानों ने अगर वोट दिया है जेएमएम को तो एक लाख हिंदुओं ने भी वोट दिया है। तो जब ये बेबी देवी को एक लाख तीन सौ सत्रह वोट मिला तो एक लाख हिंदू भाइयों का वोट और पंद्रह हज़ार मुसलमान मुसलमान भाइयों का वोट तो एक लाख पंद्रह हज़ार होना चाहिए था। और जो साठ हज़ार पोलिंग हुआ था, उसमें पंद्रह अगर हम बेबी देवी दे देते हैं, दे देते हैं तो जो पैंतालीस हज़ार वोट हुआ, वो किधर गया? इसका मतलब राजेश जी का ये कहना है साफ साफ कि आपका जो मुसलमानों ने अपना वोट केला छाप को दे दिया। मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि आप वोट दीजिए, मगर आपका वोट का कदर जो पार्टी नहीं कर रही है उसको नहीं देना चाहिए। अब माननीय मंत्रियों से मेरा एक सवाल है कि आप लोग भी जब मुसलमानों से वोट मांग रहे थे घूम घूम करके, तो जब राजेश ठाकुर जी का ये बयान आया तो आप लोग भी उसे सवाल नहीं किए कि जब पोलिंग पचासी हज़ार मुसलमानों में साठ हज़ार पोलिंग हुआ तो साठ हज़ार में मेरा वोट गया कहाँ? इस तरह का बयानबाजी से समझ में आता है कि मुसलमानों का वोट जो झक मार के देना है किसी पार्टी में भी दीजिए, मगर आपका नाम भी नहीं होगा। इसीलिए अपना वोट ऐसा पार्टी को दीजिए और ऐसे कैंडिडेट को दीजिए जो आपका वोट लेने के बाद भी आपको याद रखे। मेरा यही कहना है कि ये बहुत सोचनीय विषय है। अब मगर इसमें सभी नेता खामोश हैं, चुप हैं। इसमें गठबंधन का क्या दशा दिशा है वो समझ में नहीं आता है। इसीलिए कभी कोई बात बोला जाए तो उसमें विचार किया जाना चाहिए कि हम बोल क्या रहे हैं। कि मुसलमान पंद्रह हज़ार वोट दिया, एक लाख हिंदुओं ने वोट दिया, अरे दिया सब वोट आपको, मगर मुसलमानों को जो साठ परसेंट साठ हज़ार वोट था उसमें से चार पाँच हज़ार वोट हटा दीजिए, बाकी पचपन हज़ार वोट किधर गया? वोट दे, वोट लीजिएगा भी और आप और साथ में आप नाम भी नहीं लीजिए कि हाँ मुसलमानों ने वोट दिया। तो मुसलमान के जो नेता हैं उनको समझ आना चाहिए कि हमारे साथ हो क्या रहा है। यूज एंड थ्रो का राजनीति है। बस यही हम या, याद दिलाना चाह रहे थे कि राजेश जी का बयान को आप देख लीजिए, सुन लीजिए, अपना वोट का आकलन कर लीजिए आप। शुक्रिया।